Oppo Enco Buds 2। हमने oppo Enco buds 1 का भी रिव्यू किया था बहुत पहले, वो बात अलग है, उस पर रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया। और जैसे कि चैनल पे TWS वगैरह के रिव्यूज ज्यादा आ रहे हैं, तो कमेंट सेक्शन में मेरे को oppo Enco buds 2 के बारे में बोला लोगों ने कि भैया Dolby Atmos और अठारह सौ रुपए, मैंने कहा मंगाने बनते हैं, तो हमने मंगा लिया oppo Enco buds 2। फटाफट खोल लेते हैं। यहाँ पे हमारे को इस तरीके की ईयरबड्स मिल जाएंगी और यहाँ पे हमारे को मिल जाती है यूजर मैनुअल, कान की बबली शबलियां, और इसके अंदर डेटा केबल नहीं है। और मैं लोगों के ना रिव्यूज देख रहा था, लोगों ने पूरा क्रिटिसाइज कर रखा कि भाई डाटा केबल नहीं दे रहे, oppo ऐसा क्यों करता है। फिर मैंने ना प्रैक्टिकली सोचा, आप खुद बताओ, आपने TWS EARBUDS बाय करे या कुछ भी ऐसी चीज में छोटी टाइप सी केबल हो, कभी उससे चार्ज किया? मैंने तो नहीं किया। मेरे जितने डिवाइसेस है ना सबके डब्बों में केबल ऐसी पड़ी हुई है, नहीं करता कोई यूज यार। बचाओ, कॉस्ट कटिंग करो, क्या दिक्कत है, पचास सौ रुपए बच ही रहे होंगे। <laughs> तो यहाँ पे कुछ ऐसी डब्बी आपको मिल जाएगी और ये लग रही पन्नी से उतार दे जरा। ओहो, वेरी सेटिस्फाइंग भैया। यहाँ पे साइड से हमारे को ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है और बाकी पूरी जो डब्बी है हमारी मैट फिनिश में मिलती है। एंड यहाँ पे ओ क्या ही लुक्स और हिंज है इसका बहुत तगड़ा, ऐसे एकदम ना फुल स्टर्डी। और यहाँ पे जो हमारे बड्स हैं वो कुछ इस तरीके के हैं, पीछे से मैट फिनिश में स्टेम और आगे से थोड़े बहुत ग्लॉसी हैं, और उसके बाद जो राइट लिखा है वो मैट में है। चलो जो भी है, फिटिंग मैटर करती है, सिलिकॉन वाले है ना, हमें सूट करते हैं, फिटिंग अच्छी है, कोई दिक्कत नहीं है। ब्लूटूथ वर्जन 5.2 मिल जाता है, पेयरिंग वेयरिंग में कोई दिक्कत नहीं, इंस्टेंट पेयरिंग मिल जाएगी। IPX4 rated है, पानी वानी की छींटे लग जाए कोई दिक्कत नहीं है। और बैटरी बैकअप के मामले में पांच से छह घंटे का बैकअप आपको बड से मिल जाएगा और केस इंक्लूड कर दोगे तो 28 आवर्स का बैटरी बैकअप आपको मिल जाता है यहाँ पे। और अजीबोगरीब टाइप का फास्ट चार्ज बोल रखा है, टेन मिनट चार्ज पे वन आवर का बैकअप मिल जाएगा। ये कौन सा फास्ट चार्ज हुआ? और टच कंट्रोल्स के साथ आता है, टच कंट्रोल्स बढ़िया ठीक ठाक काम कर जाते हैं। एंड टच कंट्रोल से आप क्या क्या कर सकते हो उसकी यूजर मैनुअल की फोटो नहीं है, ऐप सपोर्ट के साथ आते हैं, आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो उनकी। यहाँ पे आपको हे मेलोडी ऐप मिल जाएगी इसकी, ये आपको प्ले स्टोर ऐप स्टोर पे मिल जाती है, डाउनलोड कर लेना। उसके अंदर आपके बड्स कुछ इस तरीके से शो कर जाएंगे। यहाँ पे आपको enco buds के लाइव इफेक्ट्स मिल जाते हैं, original sound, bass boost and clear vocals. और इन एनको लाइव साउंड इफेक्ट को ये Dolby Atmos का नाम दे रहे हैं। आप फ्लिपकार्ट पे चेक करोगे ना, लोगों को बहुत डाउट है, 1900 में Dolby Atmos मिल रहा है कुछ है। डॉल्बी एक्सेस का सॉफ्टवेयर आता है पीसी के ऊपर, जिसके अंदर हम जो भी डॉल्बी का डिवाइस कनेक्ट करते हैं तो शो कर जाता है। इसको मैंने कनेक्ट किया पीसी से, कोई डॉल्बी के अंदर शो ही नहीं कर रहा था, तो सिर्फ इन्होंने फर्जी ब्रांडिंग कर रखी है, Dolby Atmos का कोई सपोर्ट नहीं है। जब भी Dolby Atmos का कोई प्रोडक्ट होता है ना, उसके डब्बे पे ब्रांडिंग होती है Dolby Atmos की, और इसके पूरे डब्बे पे कहीं भी कहीं तक भी कोई ब्रांडिंग नहीं है। इवन इसकी यूजर मैनुअल तक में भी कोई ब्रांडिंग नहीं है Dolby Atmos की। तो ऐसा नहीं होता, Dolby Atmos का ठप्पा लगाने के लिए ना पैसा लगता है और उससे चीज काफी महंगी हो जाती है। दिया है तो बेसिकली इनके जो साउंड इफेक्ट्स है ना ये वाले, बस यही है। इसके अंदर बेस बूस्ट में थोड़ी बेस आती है, वोकल्स में मिड्स आपके ठीक ठाक हो जाते हैं और ओरिजिनल साउंड इसकी मतलब बढ़िया है। और यहाँ पे मिल जाता है गेम मोड, 80 मिली सेकंड की लेटेंसी इन्होंने कही है। अभी आपको लेटेंसी टेस्ट वगैरह दिखाऊंगा, ठीक ठाक एक्सपीरियंस मिला, मतलब ज्यादा बढ़िया नहीं है। और ये हमारे ईयरबड्स के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको सिंगल टैप पे चेंज करना हो प्ले पॉज, और उसके बाद डबल टैप पे अलग अलग ऑप्शन मिल जाएंगे, then triple tap पे ऑप्शन मिल जाएंगे, और लेफ्ट और राइट ईयरबड का दोनों का आप कस्टमाइज कर सकते हो यहाँ पे।
एंड ये इनका माइक टेस्ट है, कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी आपको मिलेगी। इंडोर में यार मैं बोल बोल के थक गया, माइक टेस्ट करेगा कुछ नई चीज बताओ। सर ये हमारा डेडपूल है, कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी मिलेगी जब हम इसके बारे में बोल रहे होंगे। यहाँ पे लिखा है D E A D P double O L, ऐसे ऐसे हिलता है ये। ये हमारा स्पाइडरमैन भाई साहब है।
आप जरा ध्वनि प्रदर्शन देख लें इनका, गाने वाने सुनने बनते हैं, कहते हैं इसकी आवाज बहुत बढ़िया है।
आवाज बहुत तगड़ी है भाई साहब, मतलब मिड्स हो, हाइज हो, लोज हो, मतलब हर चीज में बढ़िया है। ट्रेबल बहुत बढ़िया है, क्रिस्प है ट्रेबल, मिड्स बहुत बढ़िया, क्लियर सुनाई देंगे, बेस भी बढ़िया है, लाइक लोज जो है वो भी बढ़िया है आपके। बट एक चीज मैं कहूंगा बहुत ज्यादा लाउड है, हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे नहीं सुन पाओगे, सत्तर अस्सी पे सुननी पड़ेगी, वरना तो कान फाड़ देंगे। आपने क्या सुना? तो ओवरऑल म्यूजिक के मामले में बढ़िया है, इवन मल्टीमीडिया लाइक मूवीज वगैरह आपको देखनी हो उसके मामले में बढ़िया है, बिकॉज मिड्स काफी क्लियर है इसके। एंड यहीं पे बात करते हैं अगर gaming एक्सपीरियंस की, तो gaming एक्सपीरियंस आपको इतना बढ़िया नहीं मिलेगा। इसकी लेटेंसी मेरे को इतनी अच्छी नहीं लगी, वही कॉल ऑफ ड्यूटी खेल के देखा था, स्टीरियो सेपरेशन तो बढ़िया है बट थोड़ी सी लेटेंसी फील होती है। वैसे लेटेंसी टेस्ट किया है मैंने, एक बार उस पर नजर मार लो, और अगर थोड़ा ढंग से देखना हो ना तो वीडियो को zero point two five X पे चला के देखना, आपको एग्जैक्ट पता लगेगा लेटेंसी का। पर्सनल हैक है भाई साहब। तो बस यही था इनका रिव्यू OPPO Enco Buds 2 का। म्यूजिक के लिए चाहिए आपको तो डेफिनेटली एटीन नाइनटीन हंड्रेड के चलते रहते हैं, आप आराम से बाय कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। gaming के लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, साउंड क्वालिटी बहुत बढ़िया ओवरऑल, और Dolby Atmos वाले चक्कर में मत फंस जाना, बिकॉज Dolby Atmos का कोई ऐसा सिनेरियो है ही नहीं इसके अंदर। और अगर आपको लगता है या कुछ और थोड़ी बहुत बहसबाजी करनी हो तो कमेंट करना, थोड़ा हमारा एल्गोरिथम हो जाएगा। और बाकी आप क्या करोगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जो करना हो करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।